गाइस प्रोफेशनल फोटोग्राफी या फिर वीडियोग्राफी करने के लिए हमें अच्छी लाइटिंग की नीड होती है। I hope इस बात को आप सभी समझते होंगे। लेकिन हमें अपनी लाइटिंग के साथ कौन सा डिफ्यूजर यूज करना है जिससे बढ़िया आउटपुट आए, ये बात बहुत कम लोग जान पाते हैं। बट don't worry guys, आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक ऐसा डिफ्यूजर जो ब्यूटी डिश के साथ में आता है और इसको यूज करके आप बहुत अच्छी प्रोफेशनल आउटपुट निकाल सकते हैं अपनी किसी भी कॉन्टिन्यूस लाइट के साथ में जो बोवेंस माउंट सपोर्ट करता हो। तो आइए देखते हैं आज की वीडियो में डिजिटेक का ये जो latest beauty dish soft box है किस तरह से परफॉर्म करता है और कैसे आप इसको यूज करके बढ़िया आउटपुट निकाल सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले अनबॉक्सिंग से, और इसकी ब्रांडिंग में मेरे को एक बात बहुत अच्छी लगी। जैसे आप इस बॉक्स की तरफ ध्यान देंगे तो यहाँ पे जो है सारी जानकारी हमें इसके बारे में दे रखी है, जैसे कि इसका जो एग क्रेट ग्रिड्स है वो किस काम आता है, रिफ्लेक्टिव सरफेस किस काम आता है, नाइलॉन फैब्रिक का क्या काम है। तो एक बिगनर जब इस बॉक्स पे भी पड़ेगा तो वो समझ जाएगा कि हमें इसको अपनी लाइट के आगे क्यों लगाना होता है। वेल, अब करते हैं इसको अनबॉक्स और देखते हैं कि इन दी बॉक्स हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। सो, Digitek की ये beauty dish soft box Bowen mount के साथ में आता है येलो कलर की पैकेजिंग में, और यहाँ से मैं गाइज आपको बाहर निकाल के दिखाता हूँ। तो पैकेजिंग में से गाइज आपको मिलता है इस तरह का कैरिंग केस जिसके अंदर है Beauty Dish Softbox, और इसमें कई तरह की एक्सेसरीज और कई तरह के जो है इसमें पार्ट्स हमें इस Softbox के देखने को मिलते हैं। जैसे कि ये है ब्यूटी डिश और ये है इसकी ग्रिड जो मैं आगे अटैच करके आपको दिखाऊंगा, और ये है गाइज इसके आगे के डिफ्यूज़र्स जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी के लग रहे हैं, और ये है मेन Softbox, मैं आपको बाहर निकाल के दिखाता हूँ। तो इस तरह से जो है ये Softbox आता है और हमें पैकेजिंग में कुछ भी देखने को नहीं मिलता, लेकिन ये जो कैरिंग केस है मेरे को बहुत पसंद आया क्योंकि मैं इसको ईजिली कहीं पे भी कैरी करके ले जा सकता हूँ। सो, इस Softbox को रेडी करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। हमें सिंपली अम्ब्रेला की तरह इसको सबसे पहले ओपन करना होता है, उसके बाद हमें ब्यूटी डिश अटैच करनी होती है स्क्रू से, और गाइस फिर हमें लगाना होता है सबसे पहला डिफ्यूज़र ताकि जो है लाइट हमारी फर्स्ट डिफ्यूज़ हो। एंड इसको अटैच करना बहुत ही आसान है, इसके अंदर हमें वेलक्रो की अटैचमेंट दे रखी है तो बहुत ही ईजिली जो है आप जल्दी से अटैच कर सकते हैं फर्स्ट डिफ्यूज़र को। उसके बाद है गाइस सेकंड डिफ्यूज़र ताकि हमारी लाइट और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। तो तीन तरह की डिफ्यूजिंग हो गई, और उसके बाद गाइस हमें अटैच करनी होती है ग्रिड ताकि हमारी लाइट डायरेक्शनल हो जाए और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट इम्पैक्ट दे। तो इस तरह से आप पूरा अटैच कर सकते हैं। अब गाइज मैं आपको इस Softbox की सबसे खास बात बताने वाला हूँ जो बाकी Softbox से इसको अलग बनाता है। तो यूजुअली क्या होता है, बाकी जो Softbox होते हैं उसके अंदर लाइट जब लगाई जाती है तो डायरेक्टली सीधा आती है इन डिफ्यूजर्स के ऊपर, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। इसके अंदर लाइट जो है पहले ब्यूटी डिश से टकराती है, उसके बाद बाउंस बैक करके वो सारी जगह फैलती है, फिर वो फर्स्ट डिफ्यूजर से सॉफ्ट होकर आती है और उसके बाद फिर सेकंड डिफ्यूजर से सॉफ्ट होकर आती है, और उसके बाद गाइज ग्रिड से हम उस लाइट को और भी सॉफ्ट और डायरेक्शनल कर देते हैं। तो ये जो चार लेयर की सॉफ्टनेस है, इसकी वजह से गाइस बहुत ज़्यादा लाइट हमारी डिफ्यूज हो जाती है और अलग ही इंपैक्ट हमारी वीडियोस में दिखता है। और जो लोग ट्रैवल ज़्यादा करते हैं या फिर destination wedding, pre wedding shoot करते हैं, उनके लिए इस Softbox में कमाल का फीचर है कि इसको पैक करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप एक अम्ब्रेला की तरह इस तरह से इसको क्विकली पैक कर सकते हैं और इसके कैरिंग केस में डाल के इसको शोल्डर पर हैंग करके कहीं पे भी ले जा सकते हैं। बहुत ही आसान है इसको कहीं पे भी लेके जाना।
और इस Softbox में दिया गया है बोवेंस माउंट, यानी कि जितनी भी आजकल लेटेस्ट लाइट आ रही है, चाहे डिजिटेक की हो या फिर किसी भी ब्रांड की, सबके साथ ये Softbox कंपेटेबल है।
सो गाइज मैंने कर दिया है इस Softbox को असेंबल और इसका साइज है 85 सेंटीमीटर। अगर आप इससे बड़ा साइज लेना चाहते हैं, आपके पास ज़्यादा एरिया है तो आप वो भी ले सकते हैं। और जो मैं इसके साथ अब लाइट अटैच करने वाला हूं वो है डिजिटेक की 100 वॉट की लाइट। इसको गाइज मैंने ऑलरेडी जो है रिव्यू कर रखा है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और गाइज अब मैं इस पे अटैच करता हूं और देखते हैं किस तरह का सॉफ्ट इंपैक्ट पड़ता है हमारे फेस पर इस Softbox को अटैच करने पर। अब एज you can see मेरे लेफ्ट हैंड साइड में Softbox लाइट के साथ जो है इंस्टॉल मैंने कर दिया है और मेरे फेस पर बहुत ही अच्छी आपको एक तरफ सॉफ्ट लाइट दिख रही होगी और एक तरफ आपको शेडोज दिख रही होगी। अब मैं अगर थोड़ा सा अपने फेस को मूव करके आपको दिखाऊं तो इस तरह से भी आपको आइडिया होगा कि साइड एंगल से किस तरह से सॉफ्ट लाइट का इंपैक्ट आ रहा है। हालांकि मैं लाइट के काफ़ी पास खड़ा हूं तो हो सकता है थोड़ी बहुत जो है ओवर ब्राइट हो मेरे फेस पर लाइट, लेकिन गाइस जब हम थोड़ा सा डिस्टेंस पे खड़े होते हैं, मान लीजिए मैं इस डिस्टेंस पे खड़ा होता हूं तो as you can see light उतनी ही ज़्यादा सॉफ्ट होती जाती है। तो एक बात का हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप इस तरह से Softbox इंस्टॉल करेंगे, कहीं पे भी आप अपने सेटअप में लगा रहे हो तो डिस्टेंस थोड़ा सा ज़्यादा रखें, मिनिमम 20 इंच का ज़रूर रखें ताकि जो है लाइट का इंपैक्ट ज़्यादा से ज़्यादा सॉफ्ट आपके फेस पर आए। इसके अलावा गाइस अगर मैं साइज की बात करूं तो ये है 85 सेंटीमीटर, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, लेकिन जितना बड़ा साइज होता है उतना ही वाइडर एरिया वो कवर करता है। मान लीजिए इसकी विड्थ इतनी है तो अगर मैं इससे भी बड़ा साइज लूंगा तो मेरा और भी ज़्यादा एरिया और भी सेटअप को वो कवर करेगा। तो चॉइस इस चीज़ की आपने करनी है, लेकिन जो सॉफ्टनेस है इसकी काफ़ी कमाल की है। आप देख सकते हैं कि इस तरह से सॉफ्ट लाइट का इंपैक्ट ही मेरे फेस पर डाल रही है। अब Softbox की इंपॉर्टेंस को और भी ज़्यादा डिटेल में समझने के लिए मैंने Softbox को हटा दिया है लाइट के आगे से और लाइट की इंटेंसिटी है 10%। अब आपको आइडिया होगा कि अगर मैंने Softbox हटा दिया तो मेरे फेस पर कितनी हार्श लाइट का इंपैक्ट आ रहा है। अगर मैं इंटेंसिटी बढ़ाता भी हूँ ना, लेट से मैंने इंटेंसिटी बढ़ा दी और भी ज़्यादा, तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा ओवर एक्सपोज मेरा फेस हो चुका है। तो इस तरह का फेस पर हार्श इंपैक्ट ना आए इसलिए Softbox को इंस्टॉल किया जाता है ताकि बहुत ही अच्छी प्रोफेशनल लुक हमारी वीडियोस में आए और एक नेचुरल टोन हमारे वीडियोस में दिखे। सो देखा गाइस कितना ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है अगर हम Softbox को अपनी कॉन्टिन्यूस लाइट के आगे लगाते हैं। तो इसी तरह से आप Softbox का इस्तेमाल करके बहुत ही प्रोफेशनल आउटपुट अपनी फोटोज और वीडियोस में निकाल सकते हैं। एंड गाइस इसके अलावा अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Stay tuned until next video.